Hey guys, a very good वाला गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? मैं रिया राठौड़ एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ SSC Wallah के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सबकी स्टडी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि डेली सुबह सात बजे आप लोगों का एक बहुत प्यारा सा सेशन होता है करंट अफेयर का, तो आपके जितने भी दो हज़ार तेईस में आपके पेपर है उन सबके लिए जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो शुरुआत करते हैं आज के प्यारे से सेशन के। कल एक क्वेश्चन पूछा था, बहुत सारे लोगों ने आंसर सही किया, लेकिन उसमें से दो चार लोग ऐसे हैं जिन्होंने गलत किया। अब जिन्होंने गलत किया उन्होंने गलत क्यों किया, है ना? ऐसा था भी नहीं कि मैंने कुछ बहुत अलग पूछा हो या मैंने कुछ बहुत नया पूछा हो या फिर बहुत यूनिक पूछ लिया हो कि तुम आंसर गलत कर दिए। खैर आज के सेशन को हम लोग क्या करते हैं, आज के सेशन को हम लोग शुरू करते हैं शुरू करते हैं। माही, अच्छा मिले नहीं है क्या हम आज? हाँ, माही सिंह साहब, जय कुमारी, अच्छा प्रवीण, साक्षी, राजन, अंकित, अभि, रोहित, संजय, इसके अलावा नरुल है, अलाउद्दीन भी हैं, सपना है, सिंह साहब हैं, चंपा देवी, हाँ चंपा कैसी हो? चलो मोनिका, बढ़िया ना सब लोग? चलो शुरू करते हैं आज के प्यारे से सेशन की, ठीक है? शुरू करें शुरू करें, चलिए शुरू करते हैं। और आज सबसे पहले एक बेहतरीन सी आप लोगों के लिए लाइन है। एक बात याद रखिएगा कि अगर वक्त मुश्किल है तो काम आपके कमज़ोर होने से भी नहीं चलेगा, है ना? कभी-कभी ऐसा होता है ना कि परिस्थितियां अगर हमारे सामने बहुत मतलब अलग सी हों तो हम तुरंत क्या मान लेते हैं, हम तुरंत हार मान लेते हैं। तो ये उन्हीं के लिए है। और बहुत सारे स्टूडेंट्स भी हैं जो लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट नहीं करते, ये स्पेशली उनके लिए। अगर क्वेश्चन का आंसर नहीं आता तो वो आंसर भी नहीं करते, ठीक है? तो याद रखिएगा कि अगर वक्त मुश्किल है तो काम आपके कमज़ोर होने से नहीं चलेगा, ठीक है? और शुरुआत करते हैं शुरुआत करते हैं। अच्छा, इसके बारे में थोड़ा बहुत कुछ जानते हो, कभी पढ़े हो? आ, एक बार देखिएगा, अगर आप जानते हो और अगर आप पढ़े हो तो प्लीज़ एक बार येस लिखें, और ना जानते हो तो प्लीज़ एक बार आप ना लिखें। सबसे पहले हम बात करते हैं नमस्ते के बारे में। तो national action for mechanised sanitation ecosystem, है ना, और ये किसके द्वारा शुरू किया गया है? इसको सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा शुरू किया गया है। एक्चुअल में अगर हम बात करना चाहें तो ये पूरी स्कीम क्या है, इसको थोड़ा सा एक बार हम लोग डिटेल में देख लेते हैं। जैसे कि national action for mechanism sanitation ecosystem, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम क्या बोलते हैं, तो शॉर्ट फॉर्म में हम बोलते हैं नमस्ते, ठीक है। इसकी शॉर्ट फॉर्म क्या है, तो नमस्ते इसकी शॉर्ट फॉर्म है। Namaste is a central sector scheme of the ministry of social justice and empowerment and the ministry of housing and urban affair. इसको शुरू किया गया है किसके द्वारा, तो भाई ये याद रखिएगा कि ये सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है। साथ ही में आप ये याद रखिएगा कि aims to work in urban India for the safety and dignity of sanitation workers. जो साफ सफाई करने वाले वर्कर्स होते हैं भाई, उनकी भी तो अपनी लाइफ होती है, ऐसा थोड़ी है अगर वो साफ सफाई करते हैं तो उनके साथ कुछ भी हो कोई भी उन पर ध्यान नहीं देगा। तो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है जो सैनिटेशन, या फिर हम ये बोल सकते हैं कि जो वर्कर्स होते हैं, जो सफाई कर्मचारी होते हैं, उनके लिए इसको शुरू किया गया था। नेशनल सफाई कर्मचारी financial development corporation would be implementing an agency. इसकी जो पेरेंट एजेंसी है वो कौन सी है, तो नेशनल सफाई कर्मचारी फाइनेंशियल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, ठीक है। आगे चले, बस इतना याद रखना कि नमस्ते एक स्कीम है, इसको शुरू किसके द्वारा किया गया है, तो सैनिटेशन वर्कर्स के लिए जो सीवर्स के अंदर जाकर के क्या करते हैं, सफाई करते हैं। अब अगर आप इमेज देखेंगे तो आप समझ जाएंगे। कुछ समझ आया आप लोगों को? बच्चा कैसे हो आप सब लोग? हाँ, तो ये समझ आया कि क्या है नमस्ते। बस इतना ही याद रख लेना कि जो सैनिटेशन वर्कर्स हैं उनके लिए इसको शुरू किया गया है, ठीक है। और किसके द्वारा शुरू किया गया है, तो ministry of social justice and empowerment and ministry of housing and affairs के द्वारा इसको शुरू किया गया है। आगे चलते हैं, कुछ साइक्लोन आपके वर्ष 2022 बीता है तो जाहिर सी बात है साइक्लोन भी बहुत सारे आए थे, तो हम लोग कुछ साइक्लोन के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि साइक्लोन है सितरंग, सितरंग को नाम किसने दिया था, तो याद रखिएगा थाईलैंड ने। साइक्लोन अम्फान, याद है किसी को? अम्फान को भी नाम किसने दिया था, तो थाईलैंड ने। इसके बाद है साइक्लोन निसर्ग, निसर्ग की अगर हम बात करें तो बांग्लादेश ने इसको नाम दिया था। और यास की अगर आप बात करोगे तो याद करो मैंने कहा था ओमान ने, ठीक है। यास नाम किसने दिया, ओमान ने। गुल आब है ना, वैसे गुलाब लिखा है, बोलते गुल आब है, और इसको नाम दिया था पाकिस्तान ने। अच्छा, अगर शाहीन की हम बात करें तो एक साइक्लोन है चक्रवात शाहीन, इसको नाम दिया है कतर ने, ठीक है। और एक है साइक्लोन जवाद या जावद भी बोलते हैं, और ये नाम दिया है किसके द्वारा, सऊदी अरब के द्वारा। आसानी आप जानते हैं कि 2022 का पहला साइक्लोन था, नाम दिया था श्रीलंका के द्वारा। और साइक्लोन तौकाते, तौकाते का नाम दिया था म्यांमार ने। अच्छा, तौकाते का मतलब क्या होता है, तो रेंगती हुई छिपकली, है ना, रेंगती हुई छिपकली। तो फटाफट से देखो, सितरंग थाईलैंड ने, अम्फान थाईलैंड ने, निसर्ग बांग्लादेश ने, यास ओमान ने, गुलाब पाकिस्तान ने, शाहीन कतर ने, जवाद सऊदी अरब ने, आसानी श्रीलंका ने, तौकाते म्यांमार ने, ठीक है। ये आप सभी को क्या रखना है, ये आप सभी को याद रखना है। अच्छा, चलते हैं स्पोर्ट्स इवेंट की तरफ, यानी कि जो चीज़ें हमें अक्सर याद नहीं होती उनको हम जब चार बार पढ़ते हैं तो हमें याद, तुम्हें याद कराने की गारंटी तो मेरी है, बस तुम्हें क्लास में आने से मतलब है, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, AFC Asian cup men's 2023 AFC Asian cup 18th edition है, कतर में ये क्या किया गया है, कतर में ये आयोजित किया जाना है। साथ ही में 2027 एएफसी एशियन कप 19 एडिशन है, मतलब नाइनटीन्थ वाला एडिशन है, आप जानते हैं सऊदी अरेबिया में इसको होस्ट किया जाना है। अच्छा, इस बार वाला मैं अगर आपसे पूछूं कि मतलब ये एक फुटबॉल टूर्नामेंट है ना, बस इतना याद रखना, फुटबॉल टूर्नामेंट है। साथ ही में 2023 AFC Asian cup 18th edition Qatar में होगा, 2027 एएफसी एशियन कप 19th edition ये सऊदी अरब में होगा। एएफसी एशियन कप वुमेन्स की अगर हम बात करें तो 2022 एएफसी वुमेन्स एशियन कप ये 28th वाला एडिशन है और ये कहाँ पर होगा, इंडिया में। एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन ये इसकी क्या हो जाती है, एएफसी की फुल फॉर्म हो जाती है। अच्छा, एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन एएफसी आपका SSC का सिंगल एग्जाम नहीं है जो ना पूछता हो इसके बारे में, तो थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, बस जब चार बार सुनोगे तो ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। नोट नहीं करना है, डिट्टो नोट्स आप लोगों को मिलेंगे। नोट क्या करना है ये हम आपको बताएंगे। ध्यान से देखो, एशियन फुटबॉल कन्फेडरेशन एएफसी फॉर्मेशन कब होता है? 7 मई 1954 को, यानी कि सेवन्थ मई 1954 को इसका फॉर्मेशन होता है। हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? याद करो कुआलालंपुर, और कुआलालंपुर कहाँ पर है आपका? तो ये हो जाएगा मलेशिया में। साथ ही में देखोगे प्रेसिडेंट कौन है? सलमान बिन इब्राहिम अल खलीफा। कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो भाई ये याद रखिएगा बहरीन से ये बिलोंग करते हैं। सलमान बिन इब्राहिम अल खलीफा, ये कहाँ से? बहरीन से। अच्छा, मेंबरशिप कितने देशों के पास है? तो फोर सेवन फोर्टी सेवन देशों के साथ मेंबरशिप है। अच्छा, विश्व स्तर पर जो फुटबॉल टूर्नामेंट्स होते हैं उनको रेगुलेट करने का काम करता है एएफसी। जैसे क्रिकेट से संबंधित जितने टूर्नामेंट होते हैं उनको रेगुलेट करने का काम करता है आईसीसी। ठीक उसी तरीके से भारत में जो हमारी घर, घरेलू क्रिकेट टूर्नामेंट होती है, या फिर आप ये कहेंगे कि जो आ, भारत में ही जो क्रिकेट की टूर्नामेंट होती है, मतलब हम ही लोगों के बीच में आपस में, तो उसको रेगुलेट करने का काम करता है बीसीसीआई। ठीक इसी तरीके से भारत में जो आ, आप बोल सकते हैं कि फुटबॉल से रिलेटेड जो टूर्नामेंट्स होते हैं उनको रेगुलेट करने का काम कौन करता है? तो ए I double F. और ए I double F का फुल फॉर्म क्या होगा? तो association all India football federation, ये इसकी फुल फॉर्म होगी। अच्छा, फॉर्मेशन कब होता है? तो 23 जून 1937 को फॉर्मेशन होता है। हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? अपनी नई दिल्ली में। अच्छा, ये हेड कुछ समय पहले बनाए गए हैं, तो इनका नाम आप सभी को ध्यान रखना है। इनका हेड, इनका नाम क्या होगा? तो कल्याण चौबे, इनका नाम आप सभी को ध्यान रखना है। I hope आपको ये समझ आया होगा कि अब तक मैंने आपको क्या क्या बताया है। पहले एक बार थम्स अप करो, पता चले हम इकलौते बोल रहे हैं और अकेले ही करवा रहे हैं। ठीक है, आगे चलें, आगे चले, हाँ बिल्कुल यस है ना, डन है। चलो आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। तो अब बात करते हैं इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। क्यों भाई, तुम्हें तो मैंने ऑर्गेनाइजेशन करवाए हुए हैं ना, आ, तुम्हें याद होगा। अरे फीफा वालों डट जाओ, है ना, मतलब ये याद रखो कि इसका भी संबंध किससे है, फुटबॉल से, और आपका एग्जामिनर पूछता है ना। फीफा एक अलग हो जाएगा, ठीक है, फीफा भी एक अलग हो जाएगा। अच्छा ध्यान से देखो, आ, ये जो ब्रह्मास्त्र वाले हैं तुम्हें मैंने इसीलिए पढ़ाया है क्योंकि इनका यूज़ यहाँ होता है सुबह करंट अफेयर वाली क्लास में। तो ध्यान से देखो, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन आईएलओ, कल तुम्हें लंदन में बताया था मैंने किस किस का हेडक्वार्टर था, ठीक है। तो देखो international labour organisation ILO formation होता है 11 अप्रैल 1999 को, हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। अच्छा, डायरेक्टर जनरल कौन है? तो गिलबर्ट इस समय डायरेक्टर जनरल है। और जब आप गिलबर्ट का नाम लोगे तो इन्हें नोबेल पीस प्राइज मिल चुका है 1969 में। साथ ही में मेंबर की अगर हम बात करें 187 इसके मेंबर है आईएलओ के। टोंगा इसका जो है ये वन एटी सेवन्थ मेंबर है, ठीक है। टोंगा इसका क्या होगा, वन एटी सेवन्थ मेंबर होगा। जैसे आईसीसीआई के नए मेंबर कौन है, डब्ल्यूटीओ का नया मेंबर कौन है, आईएलओ का नया मेंबर कौन है, आपके एग्जामिनर की पहली पसंद होता है, ठीक है। तो आईएलओ फॉर्मेशन इलेवेंथ ऑफ अप्रैल है ना, 11 अप्रैल 1919 को, headquarter Geneva Switzerland, director general Gilbert है। साथ ही में मेंबर कितने हैं, 187, 187, ये है आप लोगों का, सॉरी ये चेंज करना हम भूल गए, इसको ऊपर ना देखिएगा, केवल यही देखिएगा। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी कि अगर हम बात करें तो आईसीसी, ठीक है। आईसीसी की बात करते हैं तो फॉर्मेशन होता है 15 जून 1909 को, हेडक्वार्टर है दुबई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात में आईसीसी का हेडक्वार्टर है। चेयरमैन कौन होंगे? ग्रेग बर्कले। लेकिन ये याद रखिएगा बर्कले बिलोंग कहाँ से करते हैं, तो न्यूजीलैंड से बर्कले बिलोंग करते हैं। अच्छा, सीईओ कौन है? जॉफ अरलाडिस, ये बिलोंग कहाँ से करते हैं, तो ऑस्ट्रेलिया से ये बिलोंग करते हैं। मेंबर कितने हैं? 108, और न्यू मेंबर जो है वो आप सभी एक बार क्या रख लेना, याद रख लेना। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ 1 जनवरी 1995, हेडक्वार्टर जिनेवा में है। नागोजी ओंकोजा इवेला ये पहली महिला हेड है डब्ल्यूटीओ की, और मेंबर कितने हैं? 164, 164। अच्छा, ये याद रखिएगा Afghanistan become the 164th member, है ना। डब्ल्यूटीओ का सबसे नया मेंबर कौन बना है? 164th, that is Afghanistan. Afghanistan का नाम आपको याद रखना है। चलिए तो शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। पहले तो ये बताओ चीजें क्लियर हुई? जब आप चार बार, अगर मैं तुम्हें स्पेशली ये चीज़ें याद करवाने बैठूँ तो तुम नहीं करने वाले, मैं तुमसे बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ़ हूँ, ठीक है। तो मुझे इसी तरीके से करवाने पड़ेंगे। क्या तुम्हें कल वाले, कल एक दो पॉइंट जो हमने पढ़े थे वो बता सकते हो? अगर आप लोगों को ये फील हो रहा है कि मैम कंटेंट बहुत ज़्यादा है, हमसे नहीं हो पाएगा, तो प्लीज़ एक बार आप हमको इन्फॉर्म करें, हम तुमको कूट कूट के याद करवाएंगे, ठीक है, क्योंकि ऑप्शन तो है नहीं कि नहीं याद करना है। चलो बताओ फटाफट से। हाँ, बहाने बनाने का ऑप्शन तो है ही नहीं। कल भी एक स्कीम बताई थी मैंने आप लोगों को, ज़रा बताना कल वाली स्कीम कौन सी थी? हम्म, ना याद हो तो तुम मेरे से शेयर करना कि मैम सुनो ऐसा है, ठीक है, याद नहीं हो रहा, ठीक है, आगे चले। हाँ, कल international maritime organisation London, Amnesty International का हेडक्वार्टर कहाँ पर था? तो वो भी लंदन में था, ठीक है, आगे चले। हाँ, बहुत कम है मैम, कुछ बच्चे कह रहे हैं। अच्छा, ये एक रिपोर्ट जारी करी गई है ब्रांड फाइनेंस आईटी सर्विस के द्वारा, रैंकिंग 2022। अच्छा, आईटी सेक्टर में वैसे आप लोग याद रखना, लास्ट ईयर जब मैंने 2022 में ये क्वेश्चन पढ़ाया था तो 2022 में भी इंडिया की टॉप 4 कंपनीज थी जो कि टॉप 10 में थी, जो कि टॉप 10 में थी। किस सेक्टर में? तो भाई आईटी वाले सेक्टर में, ठीक है। आईटी सेक्टर की अगर हम बात करते हैं तो इस बार भी आप याद रखिएगा कि ये जो आपका टीसीएस है, आपको याद है ना, बहुत सारे एग्जाम करवाता है टीसीएस, तो टीसीएस ने अपनी रैंकिंग को बरकरार रखा है और टीसीएस की जो रैंकिंग है इस बार वो कौन सी है, तो वो इस बार है सेकंड। अच्छा, सेकंड के बाद एक, एक, एक आईटी कंपनी और है जिसका नाम है इंफोसिस। इंफोसिस की जो रैंकिंग है वो हो जाएगी इस बार कौन सी, थर्ड, है ना। किसकी रैंकिंग? तो इंफोसिस की।
इन्फोसिस की, है ना, एस वाई एस इन्फोसिस की, ठीक है। और आईबीएम की अगर हम बात करते हैं तो आईबीएम भी अपना ही है, कॉग्निजेंट भी अपना ही है, ठीक है, तो विप्रो भी वैसे अपना ही है, ठीक है, तो ये याद रख लीजिएगा। हालांकि बस ये याद रख लीजिएगा टीसीएस, है ना, टीसीएस अपने क्या है तो टॉप टेन में नहीं, आप टॉप फाइव में भी बोल सकते हैं, तो टीसीएस आपके टॉप फाइव में है, बस इतना याद रखना। जैसे कि टीसीएस है, इन्फोसिस है, आईबीएम है, ठीक है, और विप्रो भी है सेवन्थ नंबर पर, बस इतना काफ़ी है आपके लिए, है ना, सफिशियंट है, ठीक है। आगे चले, अच्छा अब है अरुणा मिलर, और अरुणा मिलर ने मैरीलैंड राज्य में पहली भारतीय महिला अमेरिकी राजनेता राजनेता लेफ्टिनेंट गवर्नर बनके इतिहास रख दिया है, रचित दिया है। बस इनका नाम याद रखना, इनका नाम है अरुणा मिलर, और ये कहाँ पर लेफ्टिनेंट गवर्नर बनी है तो मैरीलैंड में ये लेफ्टिनेंट गवर्नर बनी है। प्लस आप ये याद रखिएगा कि अगर आप देखोगे इंडियन अमेरिकन पॉलिटिशियन है ना, इन मैरीलैंड स्टेट लेफ्टिनेंट, इन्होंने हिस्ट्री क्रिएट करी है। बस नाम याद रखना अरुणा मिलर, that it, मतलब इनका नाम आपके लिए काफ़ी है। हाँ ठीक है, आगे चले। हाँ बिल्कुल, इतना आप लोगों के लिए क्या हो जाएगा, काफ़ी हो जाएगा अरुणा मिलर। और ये आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, हालांकि क्वेश्चन तो दो हो चुके हैं बट इनका नाम याद रखिएगा, क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है, ध्यान से देखो। हाँ अच्छा, मैंने बताया नहीं है क्या कुछ? हाँ भाई यही तो है पहला क्वेश्चन। हिमालयन मोतियाबिंद परियोजना के सह संस्थापक और प्रख्यात नेपाली नेत्र रोग विशेषज्ञ, पढ़ना ही नहीं है, बस इनका नाम याद रखना, डॉक्टर सैंडूक, है ना, इनका नाम क्या है, डॉक्टर सैंडूक रुइट, ठीक है, नाम क्या बनेगा इनका, डॉक्टर सैंडूक रुइट, ठीक है। इनका संबंध किससे होगा, तो ये नेत्र रोग विशेषज्ञ है। नेत्र रोग विशेषज्ञ कौन होते हैं, जो आंखों की देखरेख करते हैं ना, पता है ना, हाँ, जो आंखों की देखरेख करते हैं। एक्चुअल में इनको ना एक अवार्ड दिया गया है, आईएसए अवार्ड, है ना, ये याद रखिएगा, एक अवार्ड है जिसका नाम है आईएसए अवार्ड, आईएसए अवार्ड दो हज़ार इक्कीस बाईस, दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस के लिए, दो हज़ार इक्कीस बाईस, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस बाईस। एक्चुअल में अगर आप देखोगे तो ये अपने यहीं के नेपाली हैं, ठीक है। आ, तो आप बता सकते हैं कि ये किस कंट्री का जो है वो हाईएस्ट अवार्ड है, कतर का, बहरीन का, जापान का, या फिर अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया का। तो करेक्ट आंसर आप सभी का क्या बनेगा, मैम साफ नहीं दिख रहा, एक बार थोड़ा सा आप बढ़ा लीजिएगा, है ना, हल्का सा आप आ, स्क्रीन आपकी थोड़ी सी चेंज कर लीजिएगा, एमबीपीएस थोड़ा सा बढ़ा लें। जैसे कि ये बहरीन है, आंसर आपका क्या बनेगा, करेक्ट आंसर, तो करेक्ट आंसर बनेगा बहरीन। अच्छा, बहरीन का नाम जब भी कभी लोगे तो कैपिटल यहाँ की क्या हो जाएगी, मनामा, मनामा। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ पर करेंसी कौन सी चलती है, तो बहरीनी दिनार जो है ये यहाँ पर करेंसी चलती है, ठीक है। कतर की जब भी कभी आप बात करोगे तो ये याद रखिएगा दोहा यहाँ की क्या हो जाएगी, कैपिटल हो जाएगी कतर। और कतर की ही अगर हम बात करते हैं तो इस बार वाला जो फीफा विश्व कप हुआ है, फीफा वर्ल्ड कप, वर्ल्ड कप 2022 ये भी कहाँ पर हुआ है? कतर में। जापान की अगर आप बात करते हो तो मैम टोक्यो यहाँ की क्या है? कैपिटल है। टोक्यो की जब भी हम बात करते हैं तो इस बार वाला बत्तीसवां जो ओलंपिक और पैरालंपिक हुआ है, ओलंपिक प्लस अगर आप पैरालंपिक बात करोगे तो ये जापान में। अच्छा, ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल आप बताना चाहेंगे? आप में से कोई सिंगल स्टूडेंट, मतलब यहाँ पर अगर मैं बात करना चाहूँ तो ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल आसान है, ज़रा आंसर करिएगा। हाँ, लगता है भाई अभी भी नींद में है इसलिए दिख नहीं रहा। माही माही माही, हाँ कैनबरा। चलिए, तो कैनबरा यहाँ की क्या हो जाएगी? तो कैनबरा यहाँ की कैपिटल हो जाएगी। तुम्हें कुछ नहीं याद रखना मैम, सुनो ऐसा है, एक नाम याद रखना है, इनका नाम क्या हो जाएगा? तो इनका नाम हो जाता है डॉक्टर सैंडुक रुइट, ठीक है। इनका नाम क्या है? तो ये है डॉक्टर सैंडुक रुइट। इनको कौन सा अवार्ड मिला है भाई? मानवता की सेवा के लिए, यानी ह्यूमैनिटी की सेवा के लिए। यानी अगर आप देखते हो मानवता की सेवा के लिए आईएसए पुरस्कार 2021-22 इनको दिया गया है। अच्छा, ये जो आईएसए है ये किस देश का हाईएस्ट अवार्ड है? तो बस ये याद रखिएगा कि ये कहाँ का हो जाएगा, ये बहरीन का हाईएस्ट अवार्ड हो जाएगा। ऑप्शन आपका बी बिल्कुल ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं इनका नाम, ठीक है। अच्छा, ये याद रखिएगा कि एक लाख बीस हजार से ज़्यादा लोगों की आंखों की रोशनी इन्होंने बचाई है, ठीक है, अपने दम पर आप बोल सकते हैं। और साथ ही में इनको पद्मश्री अवार्ड मिल चुका है 2018। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि पद्मश्री भारत का कौन से नंबर का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है? इसके साथ ही अगर आप देखोगे तो ये याद रखिएगा कि national order of merit of Bhutan है ना, भूटान का भी अवार्ड इनको दिया जा चुका है 2015 में, और साथ ही में रमन मैग्सेसे अवार्ड इनको मिल चुका है 2006 में, ठीक है। रमन मैग्सेसे पुरस्कार मिल चुका है, भूटान का अवार्ड इनको मिल चुका है, पद्मश्री इनको मिल चुका है, और अभी कौन सा अवार्ड मिला है इनको? तो आईएसए 2021-22 जो कि बहरीन का सबसे बड़ा हाईएस्ट अवार्ड है। कुछ लोग कह रहे हैं फोर्थ, कुछ लोग कह रहे हैं सेकंड, कुछ लोग कह रहे हैं थर्ड। हाँ, तो भाई जो फोर्थ वाले हैं उनका आंसर 110% ठीक है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि भारत रत्न सबसे हाईएस्ट अवार्ड है। भारत के बाद अगर हम बात करते हैं तो पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण और फिर आता है आपका पद्म श्री। हालांकि 2019 में लास्ट टाइम दिया गया था भारत रत्न, उसके बाद से अभी तक भारत रत्न नहीं दिया गया है, केवल तीन अवार्ड ही जो हैं वो दिए जा रहे हैं। अच्छा, अगर आपसे ये पूछा जाए कि मिलिट्री या फिर अगर हम गैलेंट्री की जब बात करते हैं तो उसमें कौन सा हाईएस्ट होगा? परमवीर। लेकिन जब आप शांति की बात करते हो तो शांति में अशोक चक्र, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार knight of the legion of honour से किस भारतीय महिला वैज्ञानिक को सम्मानित किया गया है? तो knight of the legion of honour, याद करो, स्वाति पिरामल है, गोपीनाथ है, रश्मि साहू है, राजर्षि वर्मा है। मैं हमेशा आपको बताया है ये कहाँ का हाईएस्ट अवार्ड है, तो ये फ्रांस का हाईएस्ट अवार्ड है। याद है स्वाति पिरामल का नाम? हाँ, आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन आपका ए, स्वाति पिरामल, डॉक्टर स्वाति पिरामल, बिल्कुल ठीक है। किस देश के प्रधानमंत्री जेसिंडा अर्डर्न ने फरवरी में पद से इस्तीफा देने की घोषणा कर दी है? एक्चुअल में जब ये 2017 में यहाँ पर पीएम बनी थी ना, तब ये 37 वर्ष की एज में, थ्री सेवन, थर्टी सेवन वर्ष की एज में पीएम बनने वाली सबसे कम उम्र की क्या बनी थी, तो सबसे कम उम्र की ये पीएम बनी थी। लेकिन अब इन्होंने कह दिया है कि सर ऐसा है कि अब हमको कोई दिलचस्पी नहीं है, ठीक है, मतलब नेक्स्ट अभी जो, अ, इस फरवरी में जो चुनाव होने हैं, तो इन्होंने अपने पद से क्या दे दिया, इस्तीफा देने की घोषणा कर दी है। तो आंसर क्या बन जाएगा आप सभी का, न्यूजीलैंड। वेलिंगटन यहाँ की क्या हो जाती है, कैपिटल हो जाती है न्यूजीलैंड की वेलिंगटन। बस इनका नाम याद रखिएगा, जेसिंडा अर्डर्न। और साथ ही में अब नए पीएम की यहाँ पर क्या हो चुकी है, तो यहाँ पर नए पीएम की तलाश भी जो है वो शुरू हो चुकी है। तो ये आप इनको क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। लेकिन जाने से पहले बहुत सारे ऐसे काम हैं जो ये करके गई हैं। आप लोगों को याद है इन्होंने ये कहा था कि 2008 के बाद, ध्यान से याद करो, 2008 के बाद जिनका भी बर्थ हुआ है न्यूजीलैंड में उन पर आ, मतलब वो जो है नशीले पदार्थ का सेवन नहीं करेंगे, यानी कि सिगरेट की अगर हम बात करें तो सिगरेट को तो वो लोग हाथ भी नहीं लगाएंगे, ठीक है। तो बहुत कुछ अच्छा जो है ये ऑलरेडी अपने कार्यकाल में करके गई हैं। अच्छा, फ्रांस की अगर हम बात करते हैं, एलिजाबेथ बॉर्न इस समय प्रधानमंत्री हैं। इटली की अगर आप बात करोगे तो जॉर्जिया मेलोनी है ना, मेलोनी यहाँ के क्या है, प्रधानमंत्री हैं। ब्रिटेन की अगर आप बात करते हो तो ऋषि सुनाक है ना, अपने ऋषि भैया जो है ये ब्रिटेन के क्या है इस समय पीएम है। हर साल 19 जनवरी को राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल स्थापना दिवस मनाया जाता है और इसकी स्थापना जो है वो कब करी गई, national disaster response for force NDRF, national disaster response force act कब का होगा, तो मैम एक्ट होगा 2005 का, ठीक है। लेकिन इन्होंने स्थापना पूछी है ना, यानी कि इस्टेब्लिश्ड कब किया गया है इसको, स्थापना जरा मैं देख लूं बच्चों का आंसर आया कि नहीं। इस समय हेड कौन होंगे एनडीआरएफ के, तो अतुल करवाल है ना, अतुल करवाल, अतुल करवाल, ठीक है, अतुल करवाल इस समय हेड होंगे। आगे चलें, हाँ अच्छा, प्रेरणा कह रही है मैम आप बोलती हैं कुछ याद नहीं रखना लेकिन 3-4 पॉइंट बता देती हैं। वो तो अब आदत में आ गया ना, फ्लो फ्लो, क्योंकि मुझे ये लगता है कि अगर तुम मुझे 2 बार से ज़्यादा सुन रहे हो इसका मतलब तुम्हें चीज़ें याद हैं। भाई ये क्वेश्चन तो नोट करने हैं, है ना, और नोट पिछली चीज़ें भी करनी है, जितनी बार लिखोगे उतनी बार ही चीज़ें याद होंगी, ऐसे याद नहीं होंगी, ठीक है। चलो तो शुरू कब करें, 2005 2006। भाई 2006 जिनका आंसर आ रहा है एकदम करेक्ट आंसर है। कुछ लोग 2005 दे रहे हैं, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? तो इसकी स्थापना कब होती है, तो स्थापना होती है 2006 को, ठीक है। एक्चुअल में अगर आप देखोगे तो डिज़ास्टर यानी कहीं पर भी अगर हम ये देखना चाहें कि कहीं पर भी बाढ़ वगैरह आती है या प्राकृतिक आपदा होती है तो वहाँ उससे निपटने के लिए इसका क्या किया गया है, इसका गठन किया गया है एनडीआरएफ का। तो करेक्ट आंसर क्या बन गया आप लोगों का, है ना। अच्छा, अरे भाई साहब न्यूजीलैंड से एक क्वेश्चन मेरे को छूट गया, मेरे दिमाग से निकल गया। कल कल परसों हम लोग पढ़ रहे थे ना, 23 साल के क्रिकेट के प्लेयर है शुभमन गिल, अरे दोहरा शतक लगाया था, किसके खिलाफ, न्यूजीलैंड के खिलाफ ही तो लगाया था।
तुम बताते नहीं हो कुछ भी, ये बहुत गलत बात है, हर चीज़ मैं ही बताऊं। तुम बता सकते थे ना मैम, शुभमन गिल ने दोहरा शतक लगाया, न्यूजीलैंड के खिलाफ ही लगाया था। हम बहुत मारेंगे तुमको, है ना, ध्यान से सुनो। 2006 क्या होगा आप लोगों का एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलें, हाँ तो भाई एनडीआरएफ 19 जनवरी 2006 को इसकी स्थापना होती है, हेड अतुल करवाल है। एक्ट 2005 का था, हमेशा ये याद रखिएगा एक्ट अलग है, साथ ही में अगर हम बात करें तो स्थापना जो है वो अलग करी गई है। एनडीआरएफ मैंने गलत जगह लिख दिया क्या, चलो फिर तुम्हें वो दिखेगा नहीं। एनडीआरएफ एक्चुअल में आज सैटरडे था, आज मेरे को रिवीजन टेस्ट लेना था, लेकिन मैंने सोचा हम बहुत पीछे हो जाएंगे अगर मैंने ऐसा कुछ किया तो। एक्ट होगा 2005 का, लेकिन इसकी स्थापना कब होती है, 2006 में। स्थापना 2006 में। इस समय हेड कौन होंगे, अध्यक्ष कौन होंगे, तो अतुल करवाल, करवाल, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या बन गया, ऑप्शन सी वाला 2006। अच्छा ये जनवरी वाले दिन कहाँ से आ गए इसमें भाई, याद करो तुम्हें कराया है आज से एक डेढ़ हजार साल पहले ये क्वेश्चन। जनवरी की बात करते हैं शुरुआत से। देखो फर्स्ट ऑफ जनवरी को क्या मनाया जाता है, ग्लोबल फैमिली डे हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, यानी कि वैश्विक वैश्विक परिवार दिवस। और फर्स्ट ऑफ जनवरी को डीआरडीओ अपना स्थापना दिवस मनाता है, डीआरडीओ, डीआरडीओ अपना स्थापना दिवस मनाता है। 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस, 5 जनवरी को नेशनल बर्ड्स डे, तो तुम्हें याद हो चुके हैं अब, ठीक है। 9 जनवरी को एनआरआई डे मनाते हैं, या फिर हम बात करते हैं प्रवासी भारतीय दिवस। इस बार वाला कहाँ पर मनाया गया था, एमपी, एमपी के इंदौर में। मुख्य अतिथि कौन थे, गुआना के राष्ट्रपति इस समय मुख्य अतिथि थे इस बार। 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस। अच्छा 11 जनवरी को national human trafficking awareness day, 12 जनवरी को नेशनल यूथ डे, इस बार वाला कहाँ पर, उडुपी, याद है किसी को, धारवाड़ उडुपी कर्नाटक। आगे चलते हैं, 15 जनवरी को क्या मनाते हैं, इंडियन आर्मी दिवस। लेकिन फोर्टीन ऑफ जनवरी को हम क्या मनाते हैं, भूतपूर्व सैनिक दिवस, क्योंकि आप जानते हैं कि भारत के फर्स्ट कमांडर इन चीफ जो है वो के एम करियप्पा बनते हैं फिफ्टींथ ऑफ जनवरी को, लेकिन फोर्टीन ऑफ जनवरी को वो क्या होता है, वो रिटायर होते हैं, इसीलिए भूतपूर्व सैनिक दिवस मनाते हैं फोर्टीन ऑफ जनवरी को। आगे चलते हैं, इक्कीस जनवरी को त्रिपुरा मिजोरम, त्रिपुरा मणिपुर एंड मेघालय अपना क्या मनाता है, फाउंडेशन डे मनाता है। 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती, अच्छा इनसे रिलेटेड भी एक फैक्ट है आज, ठीक है। तो 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को दो डे है जो सेलिब्रेट होते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेंगे। नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, पंख अभियान एमपी सरकार के द्वारा शुरू किया गया था। 24 जनवरी को इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन हम लोग मनाते हैं और 25 जनवरी को नेशनल वाटर्स डे मनाते हैं। 25 दिसंबर को गुड गवर्नेंस डे, ठीक है, 25 दिसंबर को गुड गवर्नेंस डे। 23 दिसंबर को किसान दिवस, है ना, चौधरी चरण सिंह की स्मृति में किसान दिवस। तो आई होप आप लोगों को याद हो गया होगा, है ना। देखना है एक नज़र वापस, मुझे नहीं लगता नज़र आ, मतलब घुमाने की भी ज़रूरत है। तो 1 जनवरी ग्लोबल फैमिली डे, 4 जनवरी विश्व ब्रेल दिवस, 5 जनवरी नेशनल बर्ड डे, छः नौ जनवरी को प्रवासी भारत। अच्छा यहाँ से तुम्हें याद नहीं होगा, हम ऐसे बोल के बताते हैं, फर्स्ट ऑफ जनवरी को एक तो ग्लोबल फैमिली डे हो गया, दूसरा हो गया डीआरडीओ अपनी स्थापना दिवस मनाता है। चार जनवरी को आपने क्या कहा मैम, विश्व ब्रेल दिवस जो है वो चार जनवरी को मनाया जाता है। पाँच जनवरी को बर्ड्स डे हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। नौ जनवरी को हम लोगों ने अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी भारतीय दिवस मनाया है। बारह जनवरी को यूथ डे सेलिब्रेट किया इसी बार, है ना। बारह के बाद पंद्रह जनवरी को आर्मी डे, इस बार कहाँ पर इसकी परेड हुई है, तो बेंगलुरु में इसकी परेड हुई है। साथ ही में अगर आप बात करते हो तो पंद्रह के बाद हम लोग देख लेते हैं कितना, सीधा चौबीस देख लो, काफ़ी हमारे लिए सफिशियंट है ना, गर्ल चाइल्ड डे। और अगर हम बात करें तो एक क्या हो जाएगा आपका इंटरनेशनल, है ना, इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन। और 25 की अगर आप बात करते हो तो नेशनल वाटर्स डे कब हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 25 को। आगे चलते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मसाला सम्मेलन का छठा संस्करण उन्नीस से उन्नीस जनवरी से बाईस जनवरी तक आयोजित किया जाएगा। कहाँ पर, तो मैंने आपको बताया था जब ये क्वेश्चन कराया था कि इंडिया को हम क्या कहते हैं, स्पाइस ऑफ बाउल, है ना, या बाउल ऑफ स्पाइस जो है वो इंडिया को कहा जाता है, मसालों का कटोरा, क्योंकि सबसे ज़्यादा मसाले कहाँ पर होते हैं, हमारे यहीं पर होते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय मसाला सम्मेलन, इंटरनेशनल स्पाइस कॉन्फ्रेंस, है ना, अंतर्राष्ट्रीय मसाला सम्मेलन, लिखो इस क्वेश्चन को, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय मसाला सम्मेलन, अंतर्राष्ट्रीय मसाला सम्मेलन कब से कब तक होना है, तो बाईस, उन्नीस जनवरी से लेकर के बाईस जनवरी तक, उन्नीस जनवरी से लेकर के बाईस जनवरी तक, बाईस जनवरी तक आयोजित किया जाना है। तो कहाँ पर, चेन्नई तमिलनाडु, जयपुर राजस्थान, सूरत गुजरात, गांधीनगर गुजरात। तो करेक्ट आंसर आया क्या किसी का? हाँ, तुम्हें ए पढ़ाया हुआ है मैंने, चेन्नई तमिलनाडु, है ना, चेन्नई तमिलनाडु, तमिलनाडु। एम के स्टालिन की इस समय सरकार है। फोर्टी फोर्थ नंबर का शतरंज ओलंपियाड याद है किसी को? फोर्टी फोर्थ नंबर का शतरंज ओलंपियाड चेन्नई में। जरा मैस्कॉट बताना शतरंज ओलंपियाड का मैस्कॉट, ठीक है। आगे चले अगले क्वेश्चन की तरफ, तो आंसर क्या बन गया, ए बिल्कुल ठीक है, ठीक है। आगे चलते हैं, पांचवी स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी वागीर को नेताजी की जयंती पर कमीशन किया जाएगा। तो बाईस जनवरी को, तेईस जनवरी को, चौबीस जनवरी को, पच्चीस जनवरी को, इसीलिए इंपॉर्टेंट डेज हम लाए थे। हाँ सपना बिल्कुल एकदम ठीक कहा। और बेटा ये जो आपस में एक दूसरे के साथ लगे हुए ना, तुमको क्या लगता है हमको दिखाई नहीं देता, हमारी आंखें बहुत कमजोर है, हमको चश्मा लगाने की जरूरत है, ऐसा नहीं है, है ना। ये जो आप कमेंट सेक्शन में दूसरे का ख्याल रख रहे हो, ये बिना मतलब के तो नहीं हो सकता, है ना। तो बात वही है, पढ़ लो, काम आएगा कल को तुम्हारे, है ना। बाबू आ जाओ। हाँ तुम कैसी हो, तुम ऐसी हो, तुम ये हो, तुम वो हो, तुमने ना, अरे वो नाश्ता पानी सब करके बैठी है भाई, सुन लो, है ना। सब नाश्ता हो गया है, पानी हो गया है, नहा धो के वो आराम से पढ़ रही है, उसको पढ़ लेने दो, तुम भी पढ़ लो, ठीक है।
चलो आगे चलें, तो आंसर क्या बनेगा, ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी, है ना, जिनका आंसर आ चुका है 23 जनवरी। आप ये याद रखिएगा कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को हम किस रूप में मनाते हैं, तो पराक्रम दिवस के रूप में हम मनाते हैं। अच्छा, ये सबसे महत्वपूर्ण है, प्रोजेक्ट 75 के तहत भारत को कितनी सबमरीन मिलनी थी, तो 6 मिलनी थी, ठीक है। एक फिल इन द ब्लैंक है, इसको आप फिल करिएगा। Admiral chief of the naval staff will be the chief guest of the ceremony. और सबमरीन अगर आप बात करोगे तो इनको बनाया किसके द्वारा गया है, Mazagon dock ship builders limited के द्वारा, है ना। ये जो आप देखोगे जो भी सबमरीन है इनको बनाया किसके द्वारा गया है, Mazagon dock ship builders limited के द्वारा, एमडीएल के द्वारा। कहाँ पर बनाया गया तो याद रखिएगा Mumbai in collaboration with the naval group of France, है ना। किस देश के नेवल ग्रुप के साथ मिलकर के बनाया गया है, तो फ्रांस के, फ्रांस के नेवल ग्रुप के साथ इनको मिलकर बनाया गया है। किसके द्वारा, एमडीएल के द्वारा, एमडीएल के द्वारा। एक्चुअल में अगर आप देखोगे ना तो जैसे आपने देखा था, वैसे प्रोजेक्ट याद रखिएगा प्रोजेक्ट 75 के तहत, प्रोजेक्ट 7575 के तहत आपको दिख जाएगा, ये लिखा है प्रोजेक्ट 75 के तहत, जिनको ना दिख रहा हो ये रहा प्रोजेक्ट 75 के तहत, ठीक है, प्रोजेक्ट 75 के तहत। आगे चलते हैं, नेवी हैज, अगर आप देखोगे तो 4 स्कॉर्पियन ऑलरेडी कमीशन किए जा चुके हैं, जैसे आईएनएस कलवरी है, आईएनएस खांडेरी है, आईएनएस अगर आप बात करोगे करंज है और आईएनएस वेला है। अब वागशीर भी आ जाएगी और वागशीर के बाद सिक्स्थ वाली हो जाएगी वागीर, तो वागीर भी जो है वो मिल जाएगी। चलो मैंने ये तुम्हें पढ़ाया था कि हमने नेवी को इसे सौंप दिया है, लेकिन अभी तक नेवी ने कमीशन नहीं किया। ये कमीशन कब करेगी, तो ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी, यानी अभी जो 23 जनवरी आ रही है, आज 21 हो गई ना, 22 और परसों 23 है ना, 23 को यानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर इसको क्या करेगी, ये कमीशन करेगी, ठीक है। हाँ चलिए, तो नाम आप सभी को क्या रखना है, नाम आप सभी को जो है वो याद रखना है, बिल्कुल ठीक है। क्या हो जाएगा, INS Khande, INS Khanderi, INS Karanj, INS Vela और आईएनएस कलवरी। और इसका नाम क्या है फिफ्थ वाली का, तो इसका नाम हो जाएगा, क्या हो जाएगा, एक वागीर है और एक क्या हो जाएगी वागशीर, ठीक है। जो वागशीर है ये नेक्स्ट मंथ मिलेगी, मतलब सॉरी नेक्स्ट ईयर मिलेगी, लेकिन अगर आप देखना चाहोगे वागीर तो वागीर को अब क्या किया जाएगा, कमीशन किया जाएगा, ठीक है। आगे चले तो एडमिरल आर हरि कुमार फिल किया किसी ने कि नहीं किया? भाई एडमिरल आर हरि कुमार का नाम याद रखना है आपको, है ना, आर हरि कुमार। तुम किसी काम के नहीं हो, सब मुझे को करना पड़ता है, तुम क्या यहाँ मेरी शादी में आए हो? अच्छा ये बताओ क्वेश्चन समझ आया कि वापस समझाओ? मैंने कुछ नहीं पढ़ाया, मैंने केवल इतना पढ़ाया है आप लोगों को, बस एक नाम याद रखना है सबमरीन का जिसका नाम है वागीर, है ना। इसको कमीशन किया जाएगा नेताजी की बर्थ एनिवर्सरी पर, जो कि कब है, ट्वेंटी थर्ड ऑफ जनवरी को, ठीक है। इससे पहले कितनी सबमरीन कमीशन की जा चुकी है, आप कहेंगे मैम चार, चार कौन कौन सी हैं, तो आईएनएस कलवरी है, आईएनएस खांडेरी है, आईएनएस करंज है, आईएनएस वेला है, ठीक है। और थर्ड वाली कौन सी होगी, तो दैट इज वागशीर। आगे चलें, और फिफ्थ वाली कौन है, तो फिफ्थ वाली वागीर है। अच्छा, फ्रांस के सहयोग से एमडीएल इसको जो है वो बना रहा है, यानी कि अगर आप बात करोगे मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स कौन से प्रोजेक्ट के तहत ये बन रही है, तो प्रोजेक्ट 75 के तहत ये बन रही है। आगे चलें, आगे चलें, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2023 के शंघाई सहयोग संगठन के शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किसके द्वारा की जा रही है? सपोर्ट तुम करते नहीं हो क्लास को, है ना, शेयर तुम्हें बिल्कुल करने की मतलब ये लगता है कि काय को करें, ठीक है। तो बाकी तो लाइव इतने लोग हैं, हम कुछ करते ही नहीं है, सारा काम तो मैम कर ही रही हैं, हम क्यों करें। तो वर्ष 2023 के लिए शंघाई सहयोग संगठन के शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता ये किसके द्वारा की जा रही है? इंडिया के द्वारा, कजाकिस्तान के द्वारा, किर्गिस्तान के द्वारा, तजाकिस्तान के द्वारा। एक्चुअल में ना मैंने तीन नाम इसलिए लिखे हैं, ये तीन नाम, ताकि आपको चीज़ें समझने में आसानी हो। कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान। इसमें याद रखिएगा चाइना, चाइना और एक है रशिया, रशिया। एक्चुअल में जब आप एससीओ की बात करते हो ना, स्टार्टिंग में जब आप एससीओ को देखते हो तो 1996 में, है ना, ये याद रखिएगा 1996 में एससीओ की जब स्थापना करी गई, स्थापना करी गई तो एससीओ 5 के तौर पर करी गई, एससीओ 5 के तौर पर। बाद में इसका जो नाम चेंज होता है एससीओ 5 का, ये नाम चेंज होता है 2001 में, है ना, 2001 में। और इसमें एक नया मेंबर ऐड होता है जिसका नाम है उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ठीक है, उज्बेकिस्तान इसमें क्या होता है, एक नया मेंबर ऐड होता है, ठीक है। आगे चले, 1996 में इसकी स्थापना एससीओ 5 के नाम से, 2001 में इसमें उज्बेकिस्तान शामिल होता है। एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछता है कि एससीओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो ये याद रखिएगा इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा, बीजिंग में, है ना, बीजिंग चाइना, बीजिंग चाइना में इसका क्या हो जाएगा, हेडक्वार्टर हो जाएगा। आगे चले, हाँ एक क्वेश्चन और आपके एग्जाम में बनता है, जैसे कि अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत और पाकिस्तान, स्पेशली आप एक चीज पॉइंट याद रखिएगा, भारत प्लस पाकिस्तान, भारत और पाकिस्तान ये इसके मेंबर बनते हैं कब, तो मैम वर्ष 2017 में, ठीक है, वर्ष 2017 में भारत और पाकिस्तान इसके क्या बनते हैं, मेंबर बनते हैं। एससीओ मैंने लिखा नहीं क्या, इसका जो नवीनतम मेंबर बना है, नवीनतम मेंबर या फिर नवीनतम सदस्य, वो कौन सा बना है, ईरान, ईरान, ठीक है, नवीनतम मेंबर कौन सा बना है, ईरान। आगे चले, जानू भारद्वाज रुक जाओ, है ना, रुक जाओ। हर जगह अपनी जो हम जिस तरीके के होते हैं तो हर जगह वो चीज़ नहीं दिखाई जाती। यहाँ पर जो बच्चा है वो जेन्युइन है, यहाँ पर जो स्टूडेंट है वो पढ़ने वाला है, इन्हें सीखना है, ठीक है। अगर मेरे मुंह से सुबह सुबह कुछ निकल गया उल्टा सीधा तो तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगी, कर पाओगे जो भी हो, है ना। लास्ट टाइम है, उसके बाद ब्लॉक का ऑप्शन भी यहाँ पर है, ठीक है। सर एक बार देख लीजिएगा, अगर ज़्यादा करे तीन पाँच तो कर दीजिए, ठीक है। चलो आगे बढ़े तो भारत है, कजाकिस्तान है, किर्गिस्तान है, या फिर अगर हम बात करें तजाकिस्तान, तो ये याद रखिएगा स्थापना करी गई थी इन पांच देशों के द्वारा एससीओ पाँच के नाम से 1996 में, लेकिन 2001 में इसका नाम क्या पड़ जाता है, एससीओ पड़ जाएगा, एससीओ पाँच से एससीओ, है ना। उज्बेका उज्बेकिस्तान उज्बेकिस्तान इसमें एक नया मेंबर ऐड होता है। एससीओ का हेडक्वार्टर बीजिंग में है। साथ ही में अगर आप बात करेंगे तो भारत और पाकिस्तान 2017 में शामिल होते हैं। टोटल इसमें मेंबर कितने हैं, नौ, है ना। एससीओ की अगर हम बात करें तो total member total member total member कितने हो जाएंगे, तो टोटल मेंबर हो जाएंगे अब नौ, ठीक है। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ, टोटल मेंबर है नौ, ठीक है। आगे बढ़े, चलो माघी मेला उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है, पंजाब, हरियाणा, गुजरात या फिर राजस्थान। एक बार वापस से क्लास देखिएगा, समझ आएगा। हाँ, पहले समझ नहीं आता था, अब सब समझ आ रहा है। देखो माघी मेला उत्सव, अच्छा एक माघी फेस्टिवल होता है, अगर आप देखोगे Magh festival, M A G H, Magh festival, festival है ना। अगर आपसे माघ फेस्टिवल पूछा जाए तो ये अपने यूपी में है, ठीक है। हरियाणा की अगर आप बात करोगे तो recently Suraj Kund fair, Suraj Kund, Suraj Kund fair है ना, सूरज कुंड मेला ये यहाँ पर लगेगा। गुजरात की बात करते हैं तो international kite festival, international kite festival festival है ना, इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल। साथ ही में राजस्थान की अगर हम बात करते हैं तो एक होता है आपका मरु महोत्सव, M A R U, Maru festival, festival, Maru Maru festival. Gangaur आप सभी को पता है राजस्थान का बड़ा फेमस है। एक होता है अगर हम बात करें डेजर्ट फेस्टिवल या फिर अगर हम बात करें कैमल फेस्टिवल, है ना, ऊंट महोत्सव, इसका संबंध भी किससे होगा, राजस्थान से। तो करेक्ट आंसर क्या बन गया, पंजाब मैम, एकदम 110% ठीक आंसर बन गया। अच्छा, एक्चुअल में अगर आप पंजाब के बारे में जब देखते हो, अच्छा वरोनिका भी है क्या आज इस क्लास में कोई भाई? कल एक स्टूडेंट थी वरोनिका, तो वो कह रही थी, वैसे मुझे एक चीज़ और ऐड करवानी है इसमें ना, मेरा मन मान नहीं रहा, लेकिन कोई बात नहीं, पहले इतना ही कर लो, ठीक है। हम्म, ये याद रखिएगा बैटॉर बैटल ऑफ खिदराना 1704 है ना, 1704 बैटल ऑफ Battle of Khidrana, K H I D है ना, खिद, K H I D R E N, battle of, battle of Khidrana. Actual में यहाँ पर आप याद रखिएगा <clears throat> संबंध किससे होगा, गुरु गोविंद सिंह जी से। गुरु गोविंद सिंह जी, गोविंद सिंह जी, गुरु गोविंद सिंह जी। अच्छा, गुरु गोविंद सिंह जी की अगर हम बात करते हैं तो ये सिखों के कौन से गुरु होते हैं, तो ये टेंथ गुरु होते हैं और लास्ट वाले गुरु होते हैं। इनकी हेल्प करने के लिए जो बैटल ऑफ खिदराना है, इसमें इनकी हेल्प करने के लिए चालीस सिख जो हैं वो आते हैं, ठीक है, और वो क्या होते हैं, शहीद हो जाते हैं। तो इन्हीं को ट्रिब्यूट देने के लिए ये जो माघे फेस्टिवल है ये सेलिब्रेट होता है कहाँ पर, ये सेलिब्रेट होता है पंजाब में, ठीक है। तो याद रखिएगा, वैसे मेरे को पंजाबी सब्जेक्ट था तो मुझे पढ़ना आता है क्योंकि नाइन से ट्वेल्थ मैंने पढ़ा था। चालीस मुक्तियाँ दी, अगर आप देखोगे पवित्र धरती श्री मुक्तसर साहिब में ये जो मेला है वो लगता है माघी मेला, ठीक है। आगे चले, हाँ तो मैं कहाँ पर थी, मैं यहाँ पर थी एससीओ वाले पर। इस चीज़ को नोट करिएगा, जैसे एससीओ शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, आप जानते हैं कि वर्ष दो हज़ार तेईस में इसकी अध्यक्षता किसके पास आएगी, यानी प्रेसिडेंसी किसके पास आएगी, तो अपने प्यारे भारत के पास, है ना, इंडिया के पास इसकी अध्यक्षता जो है वो आ जाएगी। अच्छा, एससीओ के साथ साथ वर्ष दो हज़ार तेईस में अपना प्यारा भारत जो है वो जी ट्वेंटी की मेजबानी करेगा, है ना, जी ट्वेंटी की मेजबानी अपना भारत करने वाला है। ICC one day world cup ये भी कहाँ पर होना है, भारत में ही होना है। ICC one day, one day world cup, world cup ये भी कहाँ पर होना है, तो ये भी यहाँ पर होना है। लेकिन आप में से कुछ लोगों को याद है Wassenaar agreement, Wassenaar, Wassenaar arrangement, arrangement है ना, इसकी अध्यक्षता भी इस साल किसके पास है, तो अपने प्यारे भारत के पास है, है ना। वासेनार अरेंजमेंट की अगर हम बात करते हैं तो इसकी अध्यक्षता भी किसके पास है, अपने प्यारे भारत के पास है। ऑस्ट्रिया में इसका हेडक्वार्टर है, लेकिन अगर आप वासेनार की बात करोगे तो इंडिया ने इसको कब ज्वाइन किया था, दो हज़ार सत्रह में इसको ज्वाइन किया है। आप याद करो जब आ, उस वाले एक दूसरा स्टूडियो उसमें क्लास थी, उस समय मैंने वासेनार अरेंजमेंट आपको पढ़ाया था, है ना, क्योंकि आप जानते हैं कोई भी ऐसी दो शक्ति, मतलब दो ऐसी चीज़ें जिसका यूज़ हम पॉजिटिव वे में भी कर सकते हैं, नेगेटिव वे में भी कर सकते हैं, यानी लोगों की अच्छाई के लिए भी कर सकते हैं और लोगों को नुकसान पहुंचाने के लिए भी कर सकते हैं। तो उन्हीं सभी शक्तियों का, उन्हीं सभी शक्तियों को किसी अच्छे हाथ में देना, है ना, या फिर आप ये बोल सकते हैं कि किसी आ, किसी अच्छे पर्सन को रिस्पॉन्सिबिलिटी देना, ठीक है। तो किसके पास इस बार आई है, इंडिया के पास। याद करो याद आया किसी को? हाँ, वाशेनार। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो करेक्ट आंसर आपका क्या हो गया इसका? तो भारत इसका आंसर एकदम ठीक है, है ना। 2023 में इसकी प्रेसिडेंसी किसके पास आई है? अपने प्यारे भारत के पास। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आगे बढ़ते हैं। प्रसिद्ध असमिया कवि नीलमणि फूकन का निधन हो गया है। इन्हें हाल ही में किस पुरस्कार, मैंने एक नई सीरीज और शुरू करी है आपके लिए। इस क्लास में आप जो जो मुझसे पढ़ते हैं, जो जो आप मुझसे सीखते हैं, उसका एक शॉर्ट वीडियो भी आप लोगों को मिल जाता है दिन में, तो उस शॉर्ट को भी एक बार देख लिया करो, वहां पर भी आंसर किया करो, यहाँ के अलावा भी, ठीक है। तो याद रखिएगा, प्रसिद्ध असमिया कवि नीलमणि फूकन का निधन हो गया है। इन्हें हाल ही में किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? सरस्वती सम्मान, व्यास सम्मान, बिहारी सम्मान या ज्ञानपीठ पुरस्कार। याद रखिएगा, सरस्वती, व्यास और बिहारी ये के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिए जाते हैं। के के बिरला फाउंडेशन, के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा ये अवार्ड दिए जाते हैं। बाकी करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? ऑप्शन की अगर हम बात करें तो ऑप्शन आपका डी बिल्कुल ठीक है, है ना, ज्ञानपीठ पुरस्कार, यानी ऑप्शन आपका डी, ठीक है। एक्चुअल में अगर आप बात करोगे तो 89 वर्ष के ये थे और 57 वाला, सॉरी 56 वाला ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको मिला था। 56 वाला ज्ञानपीठ पुरस्कार या ज्ञानपीठ अवार्ड, ठीक है। तिरपनवा अगर आप बात करोगे तो साहित्य का सबसे बड़ा अवार्ड है ये, है ना। अगर आप देखोगे तो साहित्य का हाईएस्ट अवार्ड है या साहित्य का सर्वोच्च अवार्ड है ये ज्ञानपीठ पुरस्कार, है ना, 56 वाला। एक्चुअल में 2021 का था ये, लेकिन दिया कब गया तो 2022 में, है ना, 2021 का था लेकिन 2022 में ये दिया गया। तो ये ध्यान रखिएगा कि 56 वाला ज्ञानपीठ अवार्ड ये असमिया पोइट है नीलमणि फूकन, और ये है नीलमणि फूकन। <clears throat> और सत्तावनवा किनको मिला है? <coughs> कोंकणी भाषा के ऑथर हैं। <clears throat> नहीं, आज पेड में नहीं है मेरी क्लास प्राची। चलो आगे चलें। हाँ प्रेरणा, देखो सत्तावनवा ज्ञानपीठ किनको मिला है? कोंकणी ऑथर है दामोदर माउजो, ठीक है। तो दोनों का नाम याद रखिएगा, फिफ्टी सिक्स वाला भी और फिफ्टी एट वाला भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बनेगा। आगे चलते हैं। अच्छा, ये है रामदरश मिश्र और इनको सरस्वती सम्मान मिला है 2021 का 2022 में। अच्छा, इनकी रचना का नाम क्या है, मतलब इनकी बुक का नाम क्या होगा? मैं तो यहाँ हूँ, मैं तो यहाँ हूँ, मैं तो यहाँ हूँ के लिए। अच्छा, ये तो 2021 का इन्होंने पूछ लिया, लेकिन अगर सरस्वती सम्मान 2020 का मैं आपसे पूछ लूँ तो आपका आंसर क्या होगा? शरद कुमार लिम्बाले, है ना, प्रोफेसर शरद कुमार लिम्बाले। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं तो यह है असगर वजाहत, व्यास सम्मान 2021, व्यास सम्मान 2021। अच्छा, इनकी बुक का नाम क्या है? तो महाबली के लिए। और 2020 का व्यास सम्मान किसको मिला था? तो जिनकी पुस्तक का नाम था पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी, याद है किसी को? अच्छा ये बताओ ये किनकी बुक का नाम है? पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी, पाटलिपुत्र की <clears throat> सम्राज्ञी, सम्राज्ञी है ना, पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी। तो प्रोफेसर शरद पगारे है ना, इनका नाम क्या होगा? प्रोफेसर शरद पगारे, शरद पगारे। इनको भी क्या मिला है? तो इनको भी ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है 2020 का, है ना, 2020 का ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको मिला है। अच्छा ये हो जाएंगे माधव हाडा, ठीक है, और इनको इस बार का क्या मिला है? तो बिहारी सम्मान इस बार वाला इनको मिला है, बिहारी सम्मान 2022 का, है ना, बिहारी सम्मान इनको दिया गया है। कौन सा बिहारी सम्मान है? तो 32वां बिहारी सम्मान इनको दिया गया है, ठीक है। एक नाम आप लोगों ने पढ़ा किनको लेकर के, तो भाई आपने नाम पढ़ा किनका? नीलमणि फुकन का, ठीक है। नीलमणि फुकन के बारे में एक याद बात और याद रखें, 1981 में इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका है। वर्ष 1981 में साहित्य अकादमी पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार, है ना, साहित्य अकादमी पुरस्कार, पुरस्कार। और एक बड़ी अपडेट आप लोगों की जो निकल करके आती है वर्ष 1990 में, है ना, पद्मश्री इनको मिल चुका है 1990 में पद्मश्री, पद्मश्री। तो ये पॉइंट आपकी पीपीटी में आपको मिल जाएंगे। आगे चले, हाँ <clears throat> हाँ ठीक है, तो नाम याद रखिएगा आप किनका, तो भाई रामदरश मिश्र का, मैं तो यहाँ हूँ। असगर वजाहत व्यास सम्मान किसके लिए? महाबली नाटक के लिए। और एक नाम याद रखिएगा बिहारी सम्मान, है ना, ये किसको मिला है? तो ये मिला है माधव हाडा को। कौन से नंबर का? तो 32वां बिहारी सम्मान। <clears throat> भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव के 8वें संस्करण में 22 और 23 जनवरी 2023 के दौरान विज्ञानिका, एक विज्ञान साहित्य महोत्सव है। बस ये याद रखिएगा कि ये एक इंडियन इंटरनेशनल, अगर आप देखोगे तो साइंस फेस्टिवल है, है ना, इंडियन इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल है, जो कब से कब तक चलेगा? तो 22 और 23 जनवरी को, 22 और 23 जनवरी को, है ना, 22 और 23 जनवरी को। साथ ही में आप ये याद रखिएगा इस बार इसका एडिशन कौन सा है, तो ये इस बार हो जाएगा इसका 8th वाला एडिशन। बस इतना ही याद रखना है कि इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल कहाँ पर आयोजित किया गया, भोपाल में, जयपुर में, लखनऊ में या धर्मशाला में। 8th वाला इसका क्या हो जाएगा, 8th वाला इसका एडिशन हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन ए।
भोपाल में। अच्छा, भोपाल का नाम जब भी कभी आएगा तो थिंक ट्वेंटी की बैठक भी भोपाल में ही की गई है। अभी रिसेंटली खेलो इंडिया यूथ गेम्स का फिफ्थ वाला एडिशन अगर आप देखोगे, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का फिफ्थ वाला एडिशन, तो ये भी कहाँ पर होगा? एमपी में होगा। एमपी से हम हमेशा आपको बताए हैं कि अगर हम इंदौर की बात करें तो लगातार सिक्स्थ टाइम क्या बना है, सबसे क्लीन शहर बना है। लेकिन क्या आप मुझे बता सकते हैं कि दस लाख से कम आबादी वाले शहरों में सबसे क्लीन शहर कौन सा बना है? दस लाख से कम आबादी वाले शहरों में, जिनकी आबादी दस लाख से कम हो, है ना, दस लाख से कम आबादी वाले शहरों में सबसे क्लीन कौन सा बना है? तो ये याद रखिएगा तिरुपति। और तिरुपति कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का है। कूनो नेशनल पार्क यहीं पर है, बांधवगढ़ आपको यहीं पर मिल जाएगा, पन्ना आपको यहीं पर मिल जाएगा। कूनो का नाम इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि नामीबिया से क्या ला दिए गए, चीते ला दिए गए। लाडली लक्ष्मी टू पॉइंट जीरो योजना को यहीं पर शुरू किया गया था अभी मामा के द्वारा। देश का पहला ड्रोन स्कूल ये कहाँ पर खुला है? ग्वालियर में। विदिशा की अगर हम बात करेंगे तो ग्राउंड लेवल पर फाइव जी सर्विस को जो है वो शुरू कर दिया गया है एमपी एमपी के विदिशा से, ठीक है। आ, इसके अलावा हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदला गया है, रानी कमलापति के नाम पर उस रेलवे स्टेशन का नाम किया गया है, ठीक है। तो आपके लिए केवल इतना याद रहेगा, याद रखिएगा, इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल बाईस और तेईस जनवरी को एट्थ वाला इसका एडिशन है, कहाँ पर होगा तो ये ध्यान रखिएगा भोपाल में ये आयोजित होगा, ठीक है। कहाँ पर, नाम क्या होगा इसका? तो विज्ञानिका, है ना, वरुणिका नहीं है, विज्ञानिका। वरुणिका एक स्टूडेंट थी, ठीक है। Vigyanika science literature festival is being held in I I S F Bhopal. अच्छा, किस देश के हाशिम अमला ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से सेवानिवृत्ति की घोषणा कर दी है? यानी कि अब ये रिटायरमेंट ले रहे हैं, ये कह रहे हैं अब मैं रिटायर हो रहा हूँ, बस बहुत हो गया। और कौन नहीं जानता, बहुत फेमस प्लेयर है। नाम इनका क्या होगा? नाम है इनका हामिश अमला। फ्रांस है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया या साउथ अफ्रीका है? तो याद रखिएगा साउथ अफ्रीका, यानी ऑप्शन आपका क्या होगा? डी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, साउथ अफ्रीका। आगे चलते हैं, कप्तान ह्यूगो लॉरिस ने इंटरनेशनल फुटबॉल से संन्यास लेने की घोषणा की है। ये किस देश से बिलोंग करते हैं? तो कैप्टन ह्यूगो, है ना, इनका नाम क्या है? कैप्टन ह्यूगो। हाँ बिल्कुल, जब आप आंसर देने लगते हैं तो कॉन्फिडेंस आने लगता है। ब्रह्मास्त्र में मेरी क्लास मंडे को है, ठीक है। जब आप सीखने लगते हो और जब आपको क्वेश्चन आपके सामने आता है तो आपको ये लगता है कि हाँ मुझे आता है, जब सब कर सकते हो तो मैं क्यों नहीं कर सकता। तो मैंने वही आपसे कहा कि ज़्यादा दिन नहीं चाहिए आपके, केवल पंद्रह दिन। अब तो एक महीना भी नहीं कहते, अब तो पंद्रह दिन में अपने आप, जब भाई हमको चीज़ें याद होगी तो तुमको क्यों नहीं होंगी भाई। करंट अफेयर डर तुमने बसा लिया है, बस केवल चालीस मिनट की क्लास होती है हमारी, और मुझे तो वो भी पता नहीं चलता आपके साथ चालीस मिनट कब मेरे बीत जाते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन आपका ए, बिल्कुल ठीक है, फ्रांस। ये करवाया है मैंने तुम्हें, याद करो, जब इन्होंने रिटायरमेंट लेने की बात की थी तब मैंने ये क्वेश्चन करवाया है। अच्छा, ड्वेन प्रिटोरियस ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया है और ये किस देश से हैं, तो याद करो ड्वेन प्रिटोरियस है ना, ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो साउथ अफ्रीका से। फॉरवर्ड करीम बेंजेमा, बेंजेमा का नाम कैसे नहीं जानते आप, है ना। फॉरवर्ड करीम बेंजेमा, बेंजेमा ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है और ये कहाँ के हैं, तो बेंजेमा हो जाएंगे फ्रांस के। तो मैंने आपको चार लोग बताए जो इस समय क्या ले रहे हैं, रिटायरमेंट ले रहे हैं। कल मैंने आपको क्या पढ़ाया था, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, याद है किसी को? फॉर्मेशन ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर 2005 को, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में, सिद्धार्थ सिंह लॉन्गजाम इसके इस समय हेड है। World anti doping agency वाडा, फॉर्मेशन 10 नवंबर 1999 को, हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल में है, कनाडा। प्रेसिडेंट कौन हो जाएंगे, तो बनाका इस समय प्रेसिडेंट है। अच्छा, मैंने आपको एक बताया था युवा 2.0 प्राइम मिनिस्टर के द्वारा लॉन्च किया गया है, young upcoming and versatile author इसका फुल फॉर्म है। मेन मकसद क्या हो जाएगा, तो जो 30 साल से कम के ऑथर हैं उनको प्रमोट करना, यानी उनकी रैबिट, अ, मतलब रीडिंग हैबिट को प्रमोट करना, राइटिंग को प्रमोट करना और उनके बुक कल्चर को प्रमोट करना। फिर मैंने लंदन बताया था। अच्छा, international maritime organisation, Commonwealth, Amnesty International का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, लंदन में। त्रिपुरा, मेघालय, नागालैंड में चुनाव की डेट अनाउंस हो चुकी है, कब कब चुनाव होने हैं तो याद रखिएगा कि 16, 27 और 27 है ना। और रिजल्ट कब आ जाना है, तो 2 मार्च को रिजल्ट आ जाना है, ठीक है। ये त्रिपुरा है, कैपिटल अगरतला है, सत्यदेव नारायण आर्य यहाँ के, अ, गवर्नर है और सीएम कौन हो जाएंगे, माणिक शाह। ये अगर, अ, मेघालय है, कैपिटल शिलोंग है, गवर्नर है ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा और चीफ मिनिस्टर यहाँ पर कौन होंगे, Conrad Sangma. NPP National People's Party इनकी पार्टी का नाम होगा। ये नागालैंड है, कैपिटल कोहिमा है, गवर्नर जगदीश मुखी है, चीफ मिनिस्टर कौन हो जाएंगे, नेफ्यू रियो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हो जाएंगे। आगे चलें, आगे चले, केंद्र सरकार ने नया उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अपॉइंट किया गया, यानी डिप्टी एनएसए अपॉइंट किया है। किसे अपॉइंट किया, जरा आंसर करिएगा फटाफट से। हाँ मैम आप बहुत अच्छा, हाँ इसी चीज़ का तो पैसा मिलता है, है ना, और पैसा ही किस चीज़ का है, एक आपके कंटेंट का और एक बोलने का, दैट्स इट. और काम ही क्या है हमारा। और अगर हम यही सही से नहीं कर पाए तो फिर यहाँ पर खड़े भी नहीं हो पाएंगे स्टेज पे, ठीक है। बट ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि ये जो आप मेरे को एक घंटा यहाँ बोलते हुए देखते हो, 50-55 मिनट, इसमें मेरी 5-6 घंटे की मेहनत होती है, ठीक है। ये जो आपने आज स्टार्टिंग में देखा ना, मैम ने फ्लो फ्लो में ये सारी चीज़ें करवा दी, तो जब कल शाम 6 बजे कंटेंट बनाने बैठे तो रात के 1 बजे तक कंटेंट बनाया। और ईमानदारी से बच्चे यहाँ पर बता सकते हैं कि मैम ने रात के 1 बजे भी हमारे कमेंट का रिप्लाई किया था, हमारे कमेंट को लाइक किया था, ठीक है। तो जो तुम 50-55 मिनट में देखते हो ना, तो ये बनकर 50-55 मिनट में तैयार नहीं होता, इसको बनाने में 5-7 घंटे लग जाते हैं, ठीक है। और जब चीज़ बन जाए तो फिर उसमें इतना समय नहीं लगता उसको प्रेजेंट करें, है ना। याद रखिएगा, खाने को हमेशा बनाने में समय लगता है, उसको खाने में कभी समय नहीं लगता, ठीक है। अच्छा, ये ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन देखो ध्यान से। क्वेश्चन कह रहा है केंद्र सरकार ने नया उपराष्ट्रीय उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार या डिप्टी एनएसए अपॉइंट किया गया है, तो किसे अपॉइंट किया है? पंकज कुमार सिंह को अपॉइंट किया है मैम। बीएसएफ के पूर्व क्या रह चुके हैं, ये हेड रह चुके हैं। चार डेप्यूटी एनएसए हैं, चारों के नाम याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, किस राज्य ने साझा स्कूल बस प्रणाली और कृषि प्रतिक्रिया वाहन योजना शुरू किया? Shared school bus system and agriculture response vehicle, तो ये किसने शुरू किया? तो ये शुरू किया गया मेघालय ने, कॉनरेड संगमा ने। विश्व आर्थिक मंच द्वारा किस भारतीय शहर में औद्योगिक क्रांति का अठारहवां वैश्विक केंद्र स्थापित करने का समझौता किया? World economic forum and agreement setup eighteen global centre. तो यहाँ पर हैदराबाद, बेंगलुरु, जयपुर या फिर लखनऊ? हैदराबाद है क्या? हाँ, हैदराबाद है, बेंगलुरु है, जयपुर है, लखनऊ है, हैदराबाद। चलो, तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन आपका ए बिल्कुल ठीक है मैम, हैदराबाद। सबसे कम उम्र में दोहरा शतक लगाने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर कौन बन गए? कोहली है, ईशान है, शुभमन गिल है, रोहित शर्मा है। ईशान किशन का रिकॉर्ड तोड़ा था किसने भाई? तो न्यूजीलैंड के खिलाफ शुभमन गिल ने, ठीक है, शुभमन गिल ने, ठीक है। आगे चलते हैं, किस राज्य के चिकबल्लापुर में आदि योगी शिव की 112 फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, मणिपुर। कल एक बच्चा मेरे से कह रहा था मैम पता नहीं एक आ, एक शिव जी की और प्रतिमा है, मुझे बहुत अच्छे से याद है कि राजस्थान में उसको स्टैब्लिश किया गया है, है ना। आदि योगी करके पता नहीं कोई कुछ कह रहा था, एक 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 प्रतिमा और है शिव जी की, लेकिन वो अब मेरे दिमाग में नहीं है, ठीक है। उसको राजस्थान में कहीं पर स्टैब्लिश किया है। केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, मणिपुर। तमिलनाडु आंसर आ रहा है, आए गजब। चलो आंसर क्या बनेगा आपका? बी, कर्नाटका एकदम ठीक है, क्योंकि चिक्काबल्लापुर ये कहाँ पर है? ये कर्नाटका में है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में। मैसूर व हम्पी शहर को स्वदेश दर्शन योजना टू पॉइंट जीरो के तहत, मैसूर और ये कहाँ का होगा? ये होगा आपका कर्नाटका का। अगला क्वेश्चन है, पांच दिवसीय, ये सब याद रखना ही नहीं है। संत त्यागराज की स्मृति में संस्कृति फाउंडेशन द्वारा 18 जनवरी से शिल्प शिल्परमम मधापुरा में आयोजित किया जा रहा है, इसका कौन सा संस्करण है? अच्छा, हैदराबाद त्यागराज आराधना संगीत समारोह, बस इतना याद रखना है। एनुअल है ये, हैदराबाद त्यागराज आराधना म्यूजिक फेस्टिवल, बात खत्म, बात खत्म। कौन सा वाला इसका एडिशन है? तो एट्थ वाला इसका एडिशन है, यानी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? सी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अच्छा, तो कब से कब तक है? 18 से लेकर के 22 जनवरी तक है। भारत और डैश उदयपुर, जयपुर और जोधपुर में विशेष बलों को शामिल करते हुए पहला सैन्य अभ्यास आयोजित करेगा। तो एक देश है जिसका नाम है इजिप्ट, और इजिप्ट के साथ हम क्या करेंगे, पहली बार कोई एक्सरसाइज जो है वो करने जा रहे हैं। दुनिया की सबसे उम्रदराज महिला है ल्यूसेल रेंडन, जिनका 118 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। और ये किस देश से संबंधित है? तो ये फ्रांस से। इनसे पहले केन तनाका थी, और इसके बाद ईरान के जो सबसे गंदे पर्सन थे जिनका नाम था माउजो, याद है किसी को? हाँ, आगे चलते हैं तो ये हो जाएंगी शासन में डिजिटल। कुल मिलाकर के एक ऐसा यूनियन टेरिटरी जो पूरे तरीके से अब डिजिटली हो चुका है। सुनो, जितनी भी सर्विस मिलनी है वो डिजिटली फॉर्म में मिलनी है। तो शासन में डिजिटल परिवर्तन का नेतृत्व करते हुए भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया जो पूरी तरीके से प्रशासन के डिजिटल मोड में स्थानांतरित हो गया, that is Jammu Kashmir. Option आपका क्या बनेगा? डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। पहला ग्लोबल टूरिज्म इन्वेस्टर समिट होगा और ये कहाँ पर होगा? तो देश की राजधानी है अपनी दिल्ली, ठीक है, देश की राजधानी है दिल्ली। कल मैंने एक क्वेश्चन पूछा था होमवर्क का, तो बेटा देखो क्वेश्चन था कि सीमा सड़क संगठन बीआरओ में विदेशी असाइनमेंट पर तैनात होने वाली पहली महिला ऑफिसर कौन बनी है? करेक्ट आंसर क्या था? कैप्टन सुरभि जखमोला, यानी ऑप्शन आपका क्या था? ए बिल्कुल करेक्ट आंसर था। और क्या आप जानना चाहोगे कि किस किस ने आंसर सही दिया? हम तुम्हें स्टूडेंट्स के कमेंट दिखाते हैं इस लाइट को बंद करके, है ना, क्योंकि ये लाइट जलेगी तो आपको क्लियरली नहीं दिखेगा। अब ध्यान से देखिएगा, कमेंट्स के किंग की तरफ हम लोग सबसे पहले बढ़ते हैं। तो भाई ध्यान से देखो, जैसे कि एक गुड़िया है जिसका नाम है विशाखा, विशाखा ने आंसर किया। अच्छा, विशाखा के अलावा मोनिका ने देखो, है ना, मोनिका की अगर हम बात करें तो कैप्टन सुरभि जखमोला ये बिकम जो है वो फर्स्ट वुमेन ऑफिसर है बी आर बी आर ओ में। और इनको कहाँ पर भेजा जाएगा? तो प्रोजेक्ट दंतक के तहत इनको कहाँ पर भेजा जाएगा? भूटान में। ये याद रखिएगा, प्रोजेक्ट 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 का नाम क्या इन्होंने लिखा कि मैम प्रोजेक्ट का नाम जो है वो दंतक है, और इन्हें भेजा कहाँ पर गया है? तो भूटान में इनको भेजा गया है, ठीक है। और बाकी तो इन्होंने मेरी तारीफ करी है। इसके अलावा जैसे आफिया बहुत अच्छा लिखती हैं। अच्छा, इसके अलावा गौतम जी का आंसर आप एक बार पढ़ सकते हैं अगर आपको थोड़ा बहुत भी समय हो। इन्होंने बहुत डिटेल में चीज़ों को लिखा है, मतलब इन्होंने ये भी लिख दिया कि बीआरओ की स्थापना जो है वो सात मई उन्नीस सौ साठ को होती है। हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? तो नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। अच्छा, राजीव चौधरी इस समय बीआरओ के क्या है? तो राजीव चौधरी इस समय बीआरओ के हेड है, ठीक है। अच्छा, ये याद रखिएगा, फर्स्ट वुमेन ऑफिसर जिसको सियाचिन में तैनात किया गया कैप्टन शिवा चौहान, सोचो, है ना। और इन्होंने ये लिखा है कि प्रोजेक्ट हिमांक लद्दाख में सबसे ऊंची मोटरेबल रोड बनी है उन्नीस तीन सौ फीट की ऊंचाई पर। इससे ज्यादा एक टीचर को और क्या ही चाहिए कि क्लास में बोली हुई हर बात उसके स्टूडेंट को याद है, ठीक है। इनके बाद अगर हम देखें तो मोना है, मोना ने इतना डिटेल में लिखा, मतलब मोना ने कुल मिला के सब लिख दिया, ठीक है। आगे चलें, नेक्स्ट की तरफ बढ़ें तो ये है प्रीति। प्रीति के अलावा जानवी है, जानवी के अलावा जो है वो एक बिहारी हैं, अभी बिहारी। इसके अलावा जैसे आदर्श है, आदर्श के बाद आदित्य हैं, आशीष चौबे जी भी हैं, निकिता हैं, निशांत हैं, इसके अलावा रिस्की हैं। इनके अलावा जैसे आ, अगर मैं देखूँ तो झा है कोई, प्रवीण ने बहुत डिटेल में लिखा और इन्होंने भी चीज़ों को एक्सप्लेन किया। साथ ही में मोनिका ने बहुत अच्छा लिखा, अमीषा पांडे हैं, है ना, सौरभ पांडे हैं। मेरे लिए इससे बड़ा और क्या ही होगा कि बच्चों को हर चीज़ याद है, ठीक है, जो मेरे मुंह से निकला नहीं कि वो इन्हें सब याद है। जैसे डॉली ने बहुत बेहतरीन लिखा है ना, दीपांशी हैं, विजय हैं, प्रिंस हैं, इसके अलावा जैसे उदयवीर हैं, प्रतीक हैं, बी हैप्पी हैं, अर्पिता हैं, ठीक है। इसके अलावा जैसे कमला हैं, विकास हैं, अगर आप देखना चाहो तो अंकिता भी हैं, जया कुमारी भी हैं, प्रमोद भी हैं, अनन्या ने बहुत डिटेल में लिखा, मतलब इन्होंने सब लिख दिया, प्रोजेक्ट हिमांक है ना, इसके अलावा प्रोजेक्ट दंतक है, ठीक है, कहाँ पर क्या किया गया है। साथ ही में माही चौधरी हैं, माहिर चौधरी, ठीक है, ईशा, इंशाअल्लाह, ठीक है। बाकी तो बारीक भी हैं, रचना भी हैं, अंजलि हैं, मतलब कुल मिला के तुम देख सकते हो ये कमेंट सेक्शन का कमाल है, अपने आप को रोक नहीं पाते जब बच्चे इतना अच्छा परफॉर्म करते हैं, ठीक है। हाँ, मन नहीं मानता, क्योंकि हम हमेशा कहते हैं अगर बच्चे ने मेहनत की है तो अप्रिशिएशन जो है वो मिलना चाहिए। ये आज के होमवर्क का क्वेश्चन है, प्लीज़ आप सभी होमवर्क में इसका आंसर जो है वो कर दीजिएगा। बाकी थैंक यू सो मच, मेरी आपसे मुलाकात होगी अब सीधा मंडे को। आप सभी अपना ध्यान रखिएगा, स्वस्थ रहें, रह, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हंसते रहें, खिलखिलाते रहें और ऐसे ही सीखते रहें मेरे साथ और पूरी SSC Wallah टीम के साथ। आपके जो भी डाउट हो, जो भी क्वेरी हो, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखा करो और जितने ज़्यादा आप कमेंट करोगे ना उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। और जो स्टार्टिंग में मैंने आपको बोला था हमेशा की तरह कि याद रखिएगा, चांस हमेशा उसी को मिलता है जिसमें काबिलियत होती है, ठीक है। तो हमेशा याद रखिएगा कि मौका भी उसी को मिलेगा जो उसके काबिल होगा, ठीक है। इसके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। अगर आपको चांस मिला है इसका मतलब आप काबिल हैं, ठीक है। Thank you so much, bye bye, best of luck. आप सभी अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, बेस्ट ऑफ लक।